बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमें अपने Grilled chicken को मैरिनेट करना है। दो टीस्पून mustard powder, दो teaspoon oil, one tablespoon chilli flakes, one teaspoon black pepper, one tablespoon salt, one tablespoon all spices, one pinch food colour, four tablespoon Worcestershire sauce डालकर हमने तमाम मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम अपने चिकन के फ़िले लेंगे और इनको अच्छी तरह से इसके अंदर मैरिनेट कर लेंगे। मैरिनेशन का टाइम दो घंटे मिनिमम है, आप ओवरनाइट भी मैरिनेट इसको कर सकते हैं। अब हमने एक पैन में दो टेबलस्पून ऑयल लिया और अपने तमाम फ़िले को हम बारी बारी इसके ऊपर रखते जाएंगे और फिर हम अपने तमाम फ़िलेस को फाइव मिनट के लिए साइड चेंज नहीं करेंगे। फाइव मिनट के बाद जब हमने इसकी साइड चेंज करनी है तो इसका कलर इतना खूबसूरत आ रहा है कि मुंह में पानी आ गया है।
अपने फिलेस को हम दूसरी साइड से भी फाइव मिनट के लिए इसी तरह रख के इसका कलर प्यारा सा गोल्डन कर लेंगे। अब हमने अपना सॉस तैयार करना है, जिसके लिए हमने एक पैन में दो टेबलस्पून बटर लिया।
बटर में एक स्मॉल प्याज को शामिल करके हम इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे और फिर फ्राई करके हम इसमें one tablespoon ginger garlic paste डाल के इन दोनों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम इसके अंदर शामिल करेंगे एक कप चिकन की यखनी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब यखनी मिक्स हो जाएगी तो हम इसमें दो टीस्पून salt के और वन टीस्पून black pepper का शामिल करेंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हम इसमें two hundred M L fresh cream को शामिल कर लेंगे और इसको थिक होने तक यानी गाढ़ा होने तक हम इसको पका लेंगे। जैसे ही ये हमें गाढ़ी लगने लगेगी तो हम इसको चूल्हे पे से उतार लेंगे और एक बाउल में डाल लेंगे। और इससे पहले हमने इसमें एक टीस्पून oregano का भी शामिल करना है, इससे बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। हमारे फ़िले माशाल्लाह से बहुत अच्छे कलर के रेडी हो चुके हैं। अब हम इनको दस मिनट के लिए दम पे लगा देंगे। जनाब हमारी grilled chicken with creamy white sauce and rice are ready. बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही लजीज रेडी हुए हैं। और अपने हाथ से बना के अपनी फैमिली को खिलाने का जो मज़ा है उसकी बात ही कुछ और है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।